Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान जीके के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। इन क्वेश्चनों को आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, शिक्षा कर्मी परियोजना किसकी सहायता से चलाई गई है? यानी शिक्षा कर्मी परियोजना है वो किस किस देश के सहायता से चलाई जा रही है? तो प्रारंभ में सीडा स्वीडन की सहायता से एवं बाद में डेफिड इंग्लैंड की सहायता से चलाई जा रही है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्राथमिक शिक्षा उन्नयन योजना विश्व बैंक की आर्थिक मदद से प्रारंभ की गई थी? तो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अजमेर के राजकीय महिला इंजीनियरिंग महाविद्यालय में इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन कब किया गया था? इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन है वो 1 अगस्त 2017 को अजमेर में किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्वेदिक संस्थान एम्स कहाँ स्थापित किया गया है? तो जोधपुर जिले में स्थापित किया गया है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य का विशिष्ट खेल विद्यालय शार्दुल स्पोर्ट्स स्कूल कहाँ स्थित है? तो ये बीकानेर जिले में स्थित है। यानी जो खेल विद्यालय है शार्दुल स्पोर्ट्स स्कूल वो बीकानेर जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना कब की गई थी? तो अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना है वो 1876 में की गई थी। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है कोटा जिला। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना किसके प्रयासों से हुई थी? तो अजमेर में जो मेयो कॉलेज की स्थापना है वो लॉर्ड मेयो के प्रयासों से की गई थी। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में उच्च शिक्षा परिषद का गठन कब किया गया था? उच्च शिक्षा परिषद का गठन है वो फरवरी 2016 में किया गया था राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, राज्य का प्रथम विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? और राज्य के अंदर प्रथम विश्वविद्यालय है वो जयपुर में स्थापित किया गया था। ए ऑप्शन इसका सही होगा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की स्थापना कब की गई थी? तो 1 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की स्थापना की गई थी। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में उच्च माध्यमिक स्तर की दुरुस्त शिक्षा प्रदान करने वाली संस्थान कौन सी है? तो वो संस्थान है Rajasthan state open school. C option इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रथम कॉलेज कहाँ खोला गया था? तो अजमेर जिले में राजस्थान का प्रथम कॉलेज खोला गया था। ए ऑप्शन इसका सही होगा। राज्य में किशोरी बालिकाओं को जीवन कौशल शिक्षा करने हेतु प्रारंभ की गई योजना कौन सी है? तो दुलारी योजना है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मरु त्रिकोण पर्यटन परिपथ में शामिल जिले कौन से हैं? राजस्थान में मरु त्रिकोण पर्यटन परिपथ में शामिल जिले हैं वह है जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर और बाड़मेर जिले, जो मरु त्रिकोण के अंदर आते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग ने किस मंदिर को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया है? तो वो है ब्रह्मा मंदिर पुष्कर में, अजमेर में है। अगला जो क्वेश्चन है, प्रदेश के पहले मीरा संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई? प्रदेश के पहले मीरा संग्रहालय की स्थापना है वो उदयपुर में की गई थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, देश के पहले स्कूल ऑफ वास्तु की स्थापना से संबंधित है। तो देश के पहले स्कूल ऑफ वास्तु की स्थापना से संबंधित है पुष्कर अजमेर। ए ऑप्शन इसका सही होगा। राजस्थान में डेजर्ट फेस्टिवल मरु महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो राजस्थान में डेजर्ट फेस्टिवल या मरु महोत्सव है वो जैसलमेर में मनाया जाता है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। कालबेलिया स्कूल ऑफ डांस कहाँ स्थापित किया गया है? कालबेलिया स्कूल ऑफ डांस है वो जयपुर में स्थापित किया गया है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य का पहला रोपवे कौन से जिले में प्रारंभ किया गया था? राज्य का पहला रोपवे है वो जालोर जिले में प्रारंभ किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। रोपवे है वो जालोर जिले में सबसे पहले शुरू किया गया था। बप्पा रावल पेनोरमा किससे संबंधित है? बप्पा रावल पेनोरमा है वो उदयपुर से संबंधित है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंस्टीट्यूट ऑफ हेरिटेज कंजर्वेशन विरासत संरक्षण संस्थान कहाँ खोला गया था? तो जयपुर जिले में खोला गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में होटल प्रबंधन संस्थान किन जिलों में संचालित है? प्रदेश में होटल प्रबंधन संस्थान है वो जयपुर और जोधपुर जिलों में संचालित है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश के किन जिलों में फूड क्राफ्ट इंस्टीट्यूट संचालित है? तो प्रदेश में फूड क्राफ्ट इंस्टीट्यूट है वो अजमेर और उदयपुर जिलों में संचालित है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। पर्यटन के नवीन आयामों में जो शामिल नहीं है तो वह कौन सा है? तो शहरी पर्यटन है वो शामिल नहीं है, बाकी सहकारी पर्यटन, साहसिक पर्यटन और ग्रामीण पर्यटन है, लेकिन शहरी पर्यटन है वो शामिल नहीं है। अगला जो क्वेश्चन है, शेखावाटी की कलात्मक हवेलियों की देशी विदेशी पर्यटकों को सैर कराने हेतु उत्तरी पश्चिमी रेलवे द्वारा मीटर गेज पर पुरानी भाप के इंजन से चलने वाली 2003 में प्रारंभ की गई पर्यटन रेलगाड़ी का नाम क्या है? तो फेरी क्वीन नाम है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। 2003 में प्रारंभ की गई जो रेलगाड़ी है उसका नाम है फेरी क्वीन। डी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किन दुर्गों को जून 2013 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट सूची में शामिल किया गया था? जून 2013 में जो चित्तौड़गढ़ कुंभलगढ़ दुर्ग है, रणथंभौर गागरोन दुर्ग है, आमेर जैसलमेर का जो दुर्ग है, इन सभी को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट सूची में शामिल किया गया था। उपरोक्त सही इसका सही आंसर होगा। दोस्तों क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इसी तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।